दोस्तों इस वीडियो में match prediction करने वाले हैं जो गुजरात और हैदराबाद का जो मैच होने वाला है, इस पर हम match prediction करने वाले हैं। तो चलिए देख लेते हैं, जान लेते हैं कैसी क्या पिच रहेगी, कौन सा प्लेयर्स कैसे क्या रहेगा और क्या परफॉर्मेंस रहा है पिछले मैचों का, दोनों टीमों का क्या परफॉर्मेंस रहा है, जो dream11 जो एक एक करोड़ वाले जो लीग रही है इन दोनों में कौन से प्लेयर्स कॉमन चले हैं, मतलब कुछ वो भी जानेंगे, कुछ प्लेयर्सों के बारे में जानेंगे और कैसे क्या परफॉर्मेंस रहेगा और किस टाइप के प्लेयर्स आप ले सकते हो ये जानोगे आप इस वीडियो में। आप इस वीडियो को देखते रहिए। आपको मैं चौदह एक प्लेयर बताऊंगा जिसमें से आपको अपने ग्यारह सेलेक्ट करना है, क्योंकि सेम ही अगर टीम बना दी तो वो सेम अगर सब जने एक सरी की टीम बनाकर खेलेंगे तो फिर वो नंबर वन पे नहीं आएंगे। तो आपको क्या करना है, चौदह प्लेयर्स में बताऊंगा, उसमें आप आपके हिसाब से चेंजेस कर देना। तो चलिए देख लेते हैं, जान लेते हैं match prediction. सबसे पहले मैं बात करता हूँ, ये जो मैच है ये गुजरात और हैदराबाद के बीच होने वाला है। जो हैदराबाद है अभी सबसे ज़्यादा रन बनाया उन्होंने, पूरा आईपीएल का रिकॉर्ड तोड़ा, जो कि दो सौ सतहत्तर रन बनाए थे पिछले मैच में। और यहाँ पे अगर आप देखोगे इन दोनों का जो मैच है अभी तक के अगर दोनों टीमों की मैच की बात करें तो अट्ठाईस मैच दोनों टीमें खेल चुकी है एक दूसरे के विरुद्ध, जिसमें फर्स्ट बैटिंग करने वाला तेरह मैच जीता है और जो सेकंड बैटिंग करी फील्डिंग टीम ने सेकंड रन करे हैं वो चौदह मैच जीते हैं। एक मैच इन दोनों के बीच बीच टाई रहा है इस ग्राउंड पर। ये जो ग्राउंड पर जो मैच हो रहा है वो हैदराबाद का, अहमदाबाद का खुद का होम ग्राउंड है। यहाँ पर क्या है ये मैच हो रहा है और ज़्यादातर क्या होता है जिसका होम ग्राउंड रहता है वो मैच ज़्यादातर जीत रही है टीम। जिसका भी होम ग्राउंड, जैसे कि लखनऊ का जो मैच हुआ था उसमें होम ग्राउंड उनका था तो वो मैच जीते हैं। तो नाइन्टी परसेंट तो जिनका होम ग्राउंड है वो मैच जीते ही है, पर इस मैच में नहीं कह सकते क्योंकि जो टीम है हैदराबाद की वो काफ़ी बढ़िया टीम है और अभी पिछला आपने परफॉर्मेंस इनका देखा ही था जो काफ़ी बढ़िया रहा था। ठीक है, तो एवरेज माने इस, इस जो पिच है इस पिच पर जो एवरेज रहता है स्कोर वो है एक सौ उनसत्तर रन का। ठीक है, तो अभी ज़्यादा बन रहे रन है ना, तो एक सौ उनसत्तर रन का जो एवरेज पिच पे जो यहाँ पे जो एवरेज है रन का वो एक सौ उनसत्तर रन है। और यहाँ पे जो पिच है ये पेसर्सों के लिए काफ़ी बढ़िया पिच है। यहाँ पे अगर आप देखोगे ना पेसर्स का, तो पेसर्सों के लिए काफ़ी बढ़िया पिच रही है। और अभी जो लास्ट में जो मैच हुआ था अभी अभी हाल ही में यही आई पी एल में जो मैच हुआ था इसी मैदान पर, उसमें जो गुजरात थी, गुजरात ने एक सौ अड़सठ रन बनाए थे, मुंबई इसे एक सौ बासठ रन पर, मुंबई एक सौ बासठ रन ही बना पाई थी, तो छः रन से जो गुजरात है वो जीत गई थी मैच को। ठीक है, तो यहाँ पे अगर ले दे के बात करें तो जो पेसर्स है, पेसर्स का बॉल वाला यहाँ पे फर्स्ट इनिंग में जो मैच अभी हुआ था इसमें फर्स्ट इनिंग में क्या करा था, पाँच विकेट फास्टर और एक स्पिनर ने लिया था। और जो सेकंड इनिंग मतलब सेकंड में जो इनिंग कर रहे थे उसमें आठ विकेट फास्टर्स को मिले थे और एक विकेट मिला था स्पिनर को। तो ले दे के बात यहाँ पे जो पेसर्स है, पेसर्स का बॉल वाला रहता है इस पिच पर, जो कि अहमदाबाद का पिच है। बात करते हैं यहाँ पे टोटल पेसर्स को अभी तक के जो चार मैच हुए उसमें कितने विकेट मिले, तो पैंतालीस विकेट मिले पेसर्स को अभी तक के, जिसमें फर्स्ट इनिंग में सत्रह और बाकी के जो सेकंड इनिंग हुई है उसमें अट्ठाईस विकेट पेसर्सों ने लिए हैं। स्पिनरों की बात करें तो टोटल आठ विकेट ही स्पिनरों को मिले लास्ट के चार मैचों में। बात करते हैं यहाँ पे हम कि जो इलेवन टीम के जो इलेवन प्लेयर रहेंगे वो कौन कौन से रहेंगे।
तो गुजरात की बात करें तो गुजरात में शुभम गिल है, ऋतु सुदर्शन है, ओमजाई है, मिलर है, डेविड मिलर है, विजय शंकर, राहुल है, रशीद खान है, साई किशन है, मोहित शर्मा है और आपको यहाँ पे जॉनसन जॉनसन है, उमेश साई किशोर है और रशीद खान। तो ये ऐसे आपको इसकी जो इलेवन टीम है वो इस प्रकार है गुजरात की। इसके अंदर जो खासकर जो प्लेयर्स है वो है शुभम गिल है, रिद्धिमान शाह है और यहाँ पे आप देखोगे तो उमेश जाई है। काफ़ी बढ़िया प्लेयर्स ऑन है। इनके जो पिछले परफॉर्मेंस और साथ में इस ग्राउंड पे जो परफॉर्मेंस रही है उसके बारे में थोड़ा सा हम यहाँ पर जान लेते हैं। तो अगर बात करते हैं शुभम गिल की, तो इस मैदान पर शुभम गिल ने अच्छा खासा स्कोर बनाया है। मतलब अगेंस्ट अभी हाल जो मैच हुआ था उसमें हैदराबाद के अगेंस्ट लास्ट के जो मैच थे उसमें 101 रन इन्होंने बनाए थे। शुभम गिल ने बाईस रन बना रखे, सात सत्ता सत्तावन ऐसे करके अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। रिसेंट जो मैच चल रहा है अभी हाल आईपीएल में उसमें शुभम गिल ने अभी आठ ही रन बनाए थे और पिछले इकतीस रन बनाए थे। बात करते हैं इस ग्राउंड पे शुभम गिल का परफॉर्मेंस कैसा रहा है, तो इकतीस रन बनाए थे अभी लास्ट के मैचों में, इकतीस, उनचालीस, एक सौ उनतीस, एक सौ एक, चौरानवे नाबाद, ऐसे करके अच्छा खासा परफॉर्मेंस रहा है। बात करते हैं रिद्धिमान शाह की, तो रिसेंट में जो आईपीएल चल रहा है इसके अंदर इक्कीस रन और उन्नीस रन ही बनाए, दो मैच ही इन्होंने खेले हैं। इस हैदराबाद के अगेंस्ट जीरो रन, अड़सठ रन और जीरो दो ऐसे करके रन है, तो इतने मीडियम ही है, मतलब एक ही पारी अच्छी खेली है इन्होंने लास्ट के छः सात मैचों में। बात करते हैं अगर हम यहाँ पे इस ग्राउंड पर इस पे इसका परफॉर्मेंस कैसा रहा है, तो उन्नीस, चौपन, अठारह, जीरो, इक्यासी ऐसे करके ठीक ठाक रहा है। और बात करते हैं यहाँ पे हम जो साई सुदर्शन है, साई सुदर्शन का भी इस ग्राउंड पर पैंतालीस रन रहा है, पैंतालीस हो गया, पचास हो गया, ऐसा करके अच्छा खासा परफॉर्मेंस रहा है और इस आईपीएल में सैंतीस और पैंतालीस रन दो मैचों में बनाए हैं। बात करते हैं और भी यहाँ जो प्लेयर्स है जो कि पहले है हैदराबाद के विरुद्ध जो पहले खेलने वाले हैं पहला मैच ही वो उमदुल्ला उमर जाई, जो कि अभी लास्ट में जो इस मैदान पर सत्रह रन और दो विकेट ले चुके हैं और ये पहला मैच ही खेल रहे हैं सनराइज हैदराबाद के विरुद्ध। और अगर बात करते हैं आईपीएल के परफॉर्मेंस की, तो ग्यारह रन बना रखे हैं ऑलराउंडर प्लेयर से और सत्रह रन दो विकेट इन्होंने लिए हैं इसी मैदान पर, जो कि पिछला परफॉर्मेंस रहा था इसी मैदान पर, तो अच्छा खासा है ये। उसके बाद बात करते हैं डेविड मिलर की, तो डेविड मिलर का इस मैदान पर बारह सात इक्कीस ऐसे करके छियालीस छियालीस ना वो रिया है रन और आईपीएल में इक्कीस और बारह ही बनाए इन्होंने। बात करते हैं यहाँ पे विजय शंकर की, तो विजय शंकर के इसी मैदान पर छः रन नाबाद रहा है, छः उन्नीस तिरसठ नाबाद, ठीक है, तो नाबाद ज़्यादा रन बनाए इन्होंने और सनराइज़ के विरुद्ध दोनों टाइम नाबाद ही रन बनाए। बात करते हैं इन्हीं के बॉलरों की, तो बॉलर में उमेश यादव का जो इस मैदान पर दो विकेट दो ही विकेट लिए हैं और जो पिछला मैच हुआ था उसमें इसी में मतलब इसी आईपीएल में दो विकेट लिए हैं, बाकी अच्छा खासा इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा है इस मैदान पर। और बात करते हैं अगर सनराइज़ हैदराबाद के विरुद्ध, तो अभी तक क्या है कि एक ही विकेट इनको मिला है चार पाँच मैचों में, बाकी ये विकेट नहीं निकाल पाए। बात करते हैं यहाँ पे।
स्पेंसर जॉनसन की, जो कि विदेशी खिलाड़ी है, पहला मैच खेल रहे हैं इनका सनराइज हैदराबाद के विरुद्ध। और बात करते हैं अगर इस मैदान पे दो विकेट इन्होंने लिए हैं और इस आईपीएल में टोटल तीन विकेट लिए दो मैचों में। बात करते हैं यहाँ पे मोहित शर्मा की, तो मोहित शर्मा इम्पैक्ट प्लेयर है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इस मैदान पर अच्छा खासा इनका परफॉर्मेंस रहा है, दो विकेट लिए लास्ट के चार मैचों में, दो विकेट, तीन विकेट, पाँच विकेट, चार विकेट, ऐसा करके अच्छा खासा चटका है। और जो हैदराबाद की बात करते हैं तो हैदराबाद के विरुद्ध अच्छा खासा इन्होंने विकेट लिए, जिसमें चार विकेट, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट लिए हैं। और रिसेंट में जो चल रहा है उसमें एक विकेट, दो विकेट इन्होंने आईपीएल में दो मैचों में लिए हैं। तो ये था गुजरात का, जो कि गुजरात के जो प्लेयर्स हैं उनके परफॉर्मेंस। बात करते हैं हम यहाँ पे सनराइज हैदराबाद की, तो हैदराबाद की बात करें तो हैदराबाद के जो प्लेयर्स रहेंगे ग्यारह, वो इस प्रकार रहेंगे, जिसके अंदर आप देख सकते हो हीड है ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी, मयंक अग्रवाल है, आशीष शर्मा जिन्होंने बेहतरीन पारी खेली थी पिछले मैच में, और मार्करम जो कि काफ़ी बढ़िया रहे, अब्दुल समद है, और यहाँ पे पेट कुमिंग है जो कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी है, भुवनेश्वर कुमार है, जावेद उनगंठ है, अहमद है, उमरान मलिक है और यहाँ पे बाज है। तो ये काफ़ी बढ़िया। और इसमें जाकर जो पावर प्ले में जो ओवर डालने वाले वो भुवनेश्वर कुमार, शहबाज और कुमिंग है। मिडिल ओवर करने वाले जो सात से पंद्रह ओवर जो करेंगे वो मार्कंडे है, उमरान मलिक और उत्कंड है। ठीक है, तो ये प्लेयर्स हैं इनके। अब बात करते हैं इनके परफॉर्मेंस की, तो थोड़ा सा परफॉर्मेंस हम यहाँ पर जान लेते हैं। तो इनके जो परफॉर्मेंस रहा है इसमें हम क्या कर सकते हैं, जो खास प्लेयर्स है इसमें से वो ये है हीड है, एक ये अभिषेक शर्मा जो कि अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया था अभी इन्होंने पिछले मैच में, और ये देख सकते हैं इंद्रे हेनरिक क्लासेन, इनके जो इलेवन प्लेयर्स में हेनरिक क्लासेन है जिन्होंने खतरनाक पारी खेली थी चौरासी तिरासी रनों की, जो काफ़ी बढ़िया, इसी की वजह से इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ जो रन बनाए और ये काफ़ी बढ़िया है। तो इन प्लेयर को तो भूलना ही नहीं है, इनमें से चार पांच प्लेयर्स तो ऐसे हैं कि जो उनको आपको लेना ही है। ठीक है, बात करते हैं हम यहाँ पे हेड की, तो इस मैच पहली पहला मैच खेल रहे हैं इस ग्राउंड पर, हैदराबाद अहमदाबाद के ग्राउंड पे पहला मैच खेल रहे हैं और रिसेंट में बयासठ रन बनाए थे इन्होंने, तो काफ़ी बढ़िया ये हिट। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया के जो प्लेयर्स है काफ़ी बढ़िया ओपनर खेलते हैं, ओपनिंग करते हैं यहाँ से इनकी तरफ से, हैदराबाद की तरफ से, और इस मैदान पर पहली मैच खेल रहे हैं और यहाँ पे मतलब जो इसके जीटी के विरुद्ध भी पहले मैच ही खेल रहे हैं। ठीक है, तो ये है। और उसके बाद मयंक अग्रवाल की बात करते हैं, इस ग्राउंड पर अच्छा खासा रन बनाया उन्होंने जिसमें निन्यानवे रन भी है, और इसके जीटी के विरुद्ध मतलब गुजरात के विरुद्ध पाँच रन ही बनाए इन्होंने अभी तक। तो बात करते हैं ग्यारह बत्तीस रन बनाए। अभिषेक शर्मा अभी रिसेंट में जो मैच हुए थे इसमें तिरसठ रन, बासठ, बत्तीस रन बनाए, तिरसठ रन काफ़ी बढ़िया जोरदार पारी बनाई थी इन्होंने जोरदार तरीके से, और इस जीटी के विरुद्ध पाँच रन, पैंसठ रन, बयालीस रन बनाया, तो अच्छा खासा है। तो इनको तो आप स्किप करने मत इस खिलाड़ी को, है ना। इस मैदान पे भी अच्छा खासा स्कोर है इनका लगभग लगभग। बात करते हैं अगर यहाँ पे हम इंद्रे मार्क्रम की, तो इंद्रे मार्क्रम तो बयालीस रन इस मैदान पर, मतलब जो लास्ट के जो दो मैच हुए उसमें बयालीस और अठारह रन बनाए हैं, और इस मैदान पर दस रन ही है, और इसके जीटी के विरुद्ध दस, छप्पन और बारह रन ऐसा करके इन्होंने बनाए। एंड मतलब ऑलराउंडर खिलाड़ी है, काफ़ी बढ़िया है। बात करते हैं यहाँ पे हेनरिक क्लासेन की, तो ये काफ़ी बढ़िया मैच खेला था, अभी अस्सी रन इन्होंने बनाए थे और इसके पहले तिरसठ रन, तो इनको तो आप स्किप करने के बाद काफ़ी बढ़िया फॉर्म में चल रहे हैं, दोनों मैचों में फिफ्टी बनाई है इन्होंने। और यहाँ पे देखोगे तो इस ग्राउंड पर चौंसठ रन है जो कि अभी इन, इन्होंने इसमें बनाए और जीटी के अगेंस्ट बनाए चौंसठ रन, ठीक है। अब्दुल समद, अब्दुल समद की तो पंद्रह रन बनाए इन्होंने पिछले मैच में और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जीटी के विरुद्ध चार रन इन्होंने बनाए हैं। सहमद अहमद जो रिसेंट में जो दो मैच हुए उनमें एक एक विकेट मिले और सोलह रन भी इन्होंने बनाए हैं। और बात करते हैं अगर इस मैदान में तो बारह रन इन्होंने नाबाद बनाए हैं और ये जीटी के विरुद्ध पहला मैच ही खेल रहे हैं। फिर पेट कमिंग्स तो कि काफ़ी बढ़िया प्लेयर्स है और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो पेट कमिंग्स का भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस रहा है, तीन विकेट इन्होंने दो मैचों में लिए हैं। इस मैदान ये है जो सनराइज़ के पहली बार सनराइज़ के साथ विरुद्ध मैच खेल रहे हैं। बात करता है अगर यहाँ पे भुवनेश्वर कुमार की, तो इसमें अभी तक जो दोनों मैच हुए उसमें एक भी विकेट इनको नहीं मिले और यहाँ पे जो जीटी के विरुद्ध पाँच विकेट और दो विकेट ऐसे करके अच्छा खासा परफॉर्मेंस रहा है और इस मैदान पर भी पाँच विकेट दो विकेट हर मैचों में इन्होंने विकेट लिए हैं। जयदेव उनका यहाँ पे देखोगे तो ये जो बॉलर है और इन्होंने दो विकेट लिए हैं यहाँ पे इस आईपीएल में एक मैच में दो विकेट इन्होंने लिए हैं। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इस मैदान पर एक विकेट दो विकेट इनका रहा है, पहला मैच ही खेल रहे हैं जीटी के विरुद्ध। बात करते हैं मयंक मार्कंड की, तो यहाँ पे अगर बात करते हैं जीटी के विरुद्ध अभी तक एक भी विकेट इनको नहीं मिले और इस आईपीएल में दो विकेट ही मिले, दो मैचों में एक ही मैच में दो विकेट लिए थे इन्होंने। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एट विन मतलब जो मैदान है इस मैदान पर इनका जो परफॉर्मेंस रहा है जीरो और तीन मैचों में दो विकेट इन्होंने लिए हैं। इम्पैक्ट प्लेयर उमरान मलिक की, तो अगर आप यहाँ पर देखोगे तो इस मैदान पर दो विकेट लिए इन्होंने और इस आईपीएल में एक ही मैच खिलाया था जिसमें कोई भी इनको विकेट नहीं मिले। तो इस तरह से ये जो खिलाड़ी है वो इस प्रकार रहे। और अगर बात करते हैं अगर हम दोस्तों अभी जो लास्ट में जो इनके इन दोनों के जो मैच हुए जिसमें एक एक करोड़ की जो लीग ये जीते हैं, इसके अंदर जो क्या परफॉर्मेंस रहा है तीन मैचों को कंपेयर करके मैं आपको बताता हूँ। इसमें जिसमें दो हज़ार बाईस, दो हज़ार तेईस और दो हज़ार दो हज़ार यहाँ पर बाईस के दो जो मैच हुए हैं उसके अंदर जो वन विनिंग की है इन्होंने एक करोड़ वाली जो लीग है dream11 वाली, उसमें कौन कौन से कॉमन परफॉर्मेंस रहा है। तो अगर आप देखोगे ना तो दोनों दो हज़ार तेईस में जो लीग हुई थी पंद्रह मई को, जिसमें इन दोनों के विरुद्ध जो मैच हुआ था जिसमें गुजरात ने एक सौ अट्ठासी रन बनाए थे और सनराइज हैदराबाद ने एक सौ चौपन रन बनाए थे बीस ओवर में दोनों विकेटों पे दोनों ने, और जीटी जीत गई थी चौंतीस रनों से। और इसके अंदर जो dream11 जो टीम थी उसमें आप देखोगे तो शुभम गिल का परफॉर्मेंस अच्छा रहा था। शुभम गिल और भुवनेश्वर कुमार थे जो कि कैप्टन वाइस कैप्टन बनाए गए थे। कैप्टन बनाया था भुवनेश्वर कुमार को, अच्छा खासा विकेट इन्होंने लिए थे और वाइस कैप्टन बने थे शुभम गिल, ठीक है। तो कॉमन प्लेयर्स है जो कि हर एक लीग में देखोगे तो आप बाईस वाली लीग में भी शुभम गिल थे, भुवनेश्वर कुमार भी थे उसमें, है ना। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इस सारे में मतलब कॉमन है ना शुभम गिल रहे, तो शुभम गिल को छोड़ना नहीं, रशीद खान, शुभम गिल और भुवनेश्वर कुमार अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया है इन्होंने, तो आप देख सकते हो यहाँ पे। तो इस हिसाब से क्या है कि आपको अपने प्लेयर्स करना है कंप्लीट। तो अब जो लास्ट की जो फाइनल इलेवन टीम हम बनाएंगे उसमें चौदह जो प्लेयर्स रहेंगे उसके अंदर कौन कौन से प्लेयर्स हम रखेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे हम जो क्लेसेन जिन्होंने अस्सी रन बनाए थे, आप इसको कैप्टन कर सकते हो क्योंकि अच्छा खासा परफॉर्मेंस रहा है दोनों मैचों में, इन्होंने फिफ्टी फिफ्टी बनाई है, तो आप इनको ले सकते हो। उसके बाद में ये जो हिट है ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर्स ओपनर्स, तो आप इनको भी ले सकते हो, इनको कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। उसके बाद मयंक अग्रवाल है और आशीष, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है, तो आप क्या है कि आशीष शर्मा हो गया, शुभम गिल हो गया, ठीक है, रशीद खान हो गया, पेट कमिंग्स हो गया, और यहाँ पे आपको मैक्रम को आपको लेना है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे आप देखोगे तो आप यह रिद्धिमान शाह को भी ले लेना, ठीक है। तो ऐसा करके आप यहाँ पे ग्यारह चौदह प्लेयर्स हो जाएंगे, तो आप उस हिसाब से फिर क्या करना, आपकी टीम को बना लेना, ठीक है, ठीक है। तो ये प्लेयर्स है, आप आपके हिसाब से यहाँ पर चेंज करके मतलब ले सकते हो कि आपको कैसे क्या लेना, और एक जैसे टीम नहीं बनाना, आपको थोड़ा सा चेंजेस करना पड़ेगा आपको आपकी तरफ से, जब भी आप मैच जीत सकते हो। और कैप्टन वाइस कैप्टन आप सोच समझ के बनाना, जो अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं उनको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना, तो आपके ज़्यादा चांस रहेंगे। तो अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलना। Thank you for watching.